कोटा की शहर पुलिस की स्पेशल टीम और गुमान प्राथाना पुलिस ने आज कारेवाई करते वे दस लाग रुपाय कीमत की स्मैक के साथ एक तसकर को गिराफतार किया है स्पेशल टीम के सदस्यों को सूचना मिली थी कि 56 निवासी आरोपी इंसाफ अली स्मैक का कारोबाद कर रहा है ऐसे में पुलिस टीम ने जाल बिचाते वे आरोपी इंसाफ अली को पकड़ा और उसके कबजे से 100 ग्राम स्मैक बरामत की बरामत की गई स्मैक की कीमत अंतर राश्ट्रे बाजार में 10 लाख रुपए बताई जा रही है फिरहाल गुमानपुरा थाना पुलिस ने कोड़ में पेश कर आरोपी को रिमान पर लिया है रिमान अब्धी के दोरान आरोपी से स्मैक की खरीद फरुक के बारे में पोश्टाच की जाएगी हाँ एसपी साथ कोटा दोरा नशा करने वाले और नशा बीचने वालों के विरुत एक विचेश अभियान चलाए गया है कोटा के ख़बरों से अपडेट रहने के लिए यूट्यूबर सब्सक्राइब करें कोटाखवर.com पर और हाँ बेल आइकन दवाना ना भूले